ऐसा जो है खेती सीजन का आ चुका है, इसलिए हम लोग देख सकते हो ये मेरा शरीर जो है पूरा इधर कादो उदो पूरा छिटका हुआ हल चला रहा था इसलिए सुबह सुबह को। तो अभी देख सकते हैं इधर पूरा खेती का सीज़न आ चुका है तो यहाँ पे हम लोग बना चुके हैं कुठिया फेंकने के लिए। और इधर मौसम जो है पूरा देख सकते हो बादल अभी छाया हुआ है तो बारिश होने वाला होगा अभी, ठीक है, थोड़ी देर के बाद में। तो अभी मैं यहाँ पे दाव लेकर के निकला हूँ तो अभी और भी कुछ हमें बनाना है। आ, मतलब पुल बनाना है हम लोग का देसी वाला पुल क्योंकि हम लोग का घर के जो नज़दीक में है वहाँ पे पुल टूट गया है तो पुल हम लोग को बनाना है। और इधर ये देख सकते हो यहाँ पे मैं बेड बना चुका हूँ यहाँ पे तो इसमें अभी हम लोग धान फेंकने वाला है इसमें कुठिया बोलते हैं हम लोग का यहाँ पे। तो इधर हम लोग फेंकेंगे तो उससे पहले सुबह को मैं यही काम कर रहा था इसलिए पूरा जो है यहाँ पे देख सकते हो पूरा कादो वगैरह हो चुका हूँ। और ये देखिए कैसा करके मैं बनाया हूँ मैं बैक कैमरा से आप लोग को दिखाता हूँ अभी। देख सकते हो यहाँ पे बनाया हुआ है ये वाला। ठीक है, ये छोटा सा बेड यहाँ पे बनाए हैं तो इसमें धान हम लोग फेंकेंगे दो तीन बजे। तो अभी जो है मौसम थोड़ा सा बारिश होने वाला जैसा लग रहा है दिखने में, अगर बारिश आ जाता है और अगर हम लोग यहाँ पे धान फेंक देते हैं तो ख़राब कर देगा। इसीलिए जो है अभी थोड़ा देखते हैं, उसके बाद अगर मौसम सही होता है तो शाम तक हम यहाँ पे धान को फेंक देते हैं। कुछ दिन बाद जो है पूरा सूखा हुआ था ये सब, जैसा मैं वीडियो में पहले बनाया था लेकिन अपलोड नहीं कर पाया। तो पूरा सूखा हुआ था, लेकिन अभी देख सकते हो दो तीन दिन का पानी इतना ज़ोर से हुआ कि पूरा खेत में जो है पानी अभी भर गया है। और इधर जंगल भी साफ़ कर रहा था, लेकिन ये जंगल भी अभी पूरा हो गया है। तो यहाँ पे धूप अगर निकलता है तभी हम साफ़ करेंगे, नहीं तो रहेंगे। अभी मैं जाऊँगा यहाँ से पुल बनाने के लिए चाचा जी के साथ में। तो चाचा जी को पहले मैं भेज दिया हूँ काम करने के लिए। तो अभी मैं भी जा रहा हूँ यहाँ पे दाव ले करके। तो वहाँ जा कर के बनाएँगे पुल को और उसके बाद आ करके दो तीन बजे यहाँ पे फिर धान को हम लोग फेंकेंगे। ये सो इधर जो है आम का बहुत सारे पे आम था, लेकिन इसमें जो है फ़िलहाल आधा जो है बिक्री कर चुके हैं और अभी भी पक्का पक्का है, लेकिन इसमें कैमरा में दिख नहीं रहा है। ठीक है, अंदर में है और बहुत सारा जो है हवा की वजह से गिर गया है। तो अभी दो तीन लोग हैं, देखते हैं अगर गिरने के लिए होता है तो दो तीन गिरा करके मैं खा लेता हूँ, उसके बाद फिर हम लोग काम को स्टार्ट करते हैं। बस किस्मत अच्छा था, एक आम हमको दिख गया है। तो इधर ये देख सकते हो, टीना के ऊपर लटका हुआ है ये वाला, ये देखो इधर, ठीक है। तो इसको पहले मैं उतार करके फिर लेकर के आऊँ तो आप ये देख सकते हो गाइस, इसको हम आम को गिरा दिए हैं। तो ये देख सकते हो कितना दिखने में कितना ताज़ा और फ्रेश लग रहा है अभी, क्योंकि पेड़ से कुछ देर पहले गिरा हुआ था। ये देख सकते हो इसमें कुछ भी नहीं हुआ है। अगर पहले से गिरा हुआ रहता है तो इसका ये जो है, ये पार्ट जो है, ये काला सा दिखेगा, लेकिन इसमें अभी भी रस जो है टपक रहा है। ठीक है, तो इसका भी हम धो धा के खाते हैं। धो लेते हैं पहले अच्छा से, क्योंकि टीना में गंदा में गिरा हुआ था ये पहले से। ये देख लो।
तो गाइस अभी शाम हो चुका है और हम फड़ुआ लेकर के खेत में आए हुए थे और बीच में जो है रिकॉर्ड नहीं कर पाया क्योंकि मेरा बैटरी जो है ख़त्म हो गया था। तो पुल बनाए, उसके बाद जो है धान जो फेंकना था वो फेंक दिए हैं, फेंके नहीं मतलब बुने हुए हैं। तो उसको बुन करके फिर अभी आए थे यहाँ पर भी, ये पानी वानी बंद करना था तो जीजा जी कभी उधर खेत में जो है हम लोग को धान बुनना था तो वो बुन करके अभी मैं वापस घर जा रहा हूँ। तो जीजा लोग चला गया है और सूरज भी ढलने वाला है, अभी ढल चुका है एक्चुअली, फिर भी जो है थोड़ा सा उजाला दिख रहा है। तो इस उजाले के बीच में हम जा रहे हैं, खेतों के बीच में पानी में चलते चलते इधर देख सकते हो, ठीक है। तो इधर जो है सूरज अभी ढलने वाला है और ढल चुका है, शायद दिख नहीं रहा है। तो और यहाँ पे बादल भी छाया हुआ है, शायद आज बारिश नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी आज हम लोग धान बुने हैं, अगर बारिश हो जाता है तो ख़राब हो जाएगा, इसलिए जो है नहीं आएगा तो अच्छा है आज के लिए, आज और कल के लिए, क्योंकि पानी अभी भरा हुआ है तो अभी ज़रूरत नहीं है पानी का आ, कुछ दिन के लिए शायद, इसके बाद फिर ज़रूरत पड़ जाएगा, तो तब तक के लिए देखते हैं। तो गाइस यही मेरा वीडियो रहा, अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा।